दोस्तो बिग बोस का सीजिन 15 की लाइफ फीड में इस समय गर के अंदर करन कुंदरा और टेजस्वी की बीच में एक बार फिर से काफी प्यारी बॉंडिंग देखने को मिल रही है दरसल दोस्तो गर के सभी कंटेस्टेंट इस समय लिविंग एरिया में बैठ कर एक दूसरे के साथ गपपे लगाने में व्यास्त थे इसी दुरान तेजस्वी परकास भी वहाँ पर उनके साथ में बैठ थी आपको बताते हैं कि प्रतीक सेरेशभाल अकासा सिंग और राजिव अज़ातिय तीनों ही बैठ कर एक दूसरे के साथ बे बातचीत कर रहे थे वहाँ पर तेजु भी आ गई और तेजु ने आकर चुपचा वहाँ पर बैठ गई और इतन तीनों की बातचीत का फाइदा उठाते हुए पहले गहरी नीन लेली और काफी देर सोने के बाद जब उठ गई तो उनकी नज़र करन कुंदरा पर पड़ी करन कुंदरा तेयार होकर बहार inference में जा रहे थे वर्काउट के लिए और इतने में तेज इस्वी ने करन को आवाज लगा लिए तो करन कुंदरा भी उनके पास में चले आया है और दोस्तो करन ने तेजू के पास आते ही किसी से कुछ भी नहीं कहा और सीधे आकर तेज इस्वी की बाहों में लेट गे जो कि सीन देखने में वाकई काफ़े दिल्चस्थ था और तेज इस्वी ने बड़े ही प्यार से करन कसीर अपनी गौद में रखकर उसे किसी छोटे बच्चे की तरह सुलाना सुरू कर दिया जो कि सीन देखना इनके फैंस के लिए किसी सर्प्राइस से कम नहीं है लेकिन दोस्तो अचानेक से तेजू ने करन से पूछ लिया कि तुमने वर्क आउट किया या नहीं किया और इतना सुनते ही करन को नहीं जाने क्या याद आया और वो तुरंती वहाँ से उठकर चले गए खिर दोस्तो जो कुछ भी हो इन दोनों को एक साथ देखना वाकर इनके फैंस के लिए किसी सर्प्राइस से कम नहीं होता फिलाल दोस्तो आपको इन दोनों की बॉन्डिंग कैसे लगती है हमें कमेंट में जरूर बताएं कि यह आप भी तेजो और करन के फैंस हैं तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी न भूलें